Hello guys, I am Atul Kumar from Sciencewala dot com. आपको मैंने बहुत सारे चीज़ यहाँ पे बताया था इंसेक्टिवोरस प्लांट के बारे में, कहा कि भैया हमारे पास मूड जो है अलग अलग तरह का है, मोड ऑफ NUTRITION के बारे में बात करेंगे। तो पहले तो हमने बताया कि प्लांट जो है हमारा क्या होता है जी, प्लांट हमारा ऑटोट्रॉफ है। प्लांट क्या है? ऑटोट्रॉफ है, मतलब कि जो खाना खुद से बनाया है। प्लांट हमारा क्या है जी? ऑटोट्रॉफ है। क्या है? ऑटोट्रॉफ है। मतलब ऑटो मतलब आप जानते हो सेल्फ, ट्रॉफ मतलब क्या होता है? खाना, ठीक है ना। तो जो खाना खुद से बनाया उसके कहा ऑटोट्रॉफ। इस पे दूसरे तरह के मोड ऑफ NUTRITION को हमने कहा था हेटेरोट्रॉफ। क्या बोला था? हेटेरोट्रॉफ। हेटेरो मतलब डिफरेंट होता है, ट्रॉफ मतलब मतलब खाना। कहीं ना कहीं हम किस पे, ऑटोट्रॉफ पे डिपेंडेंट है खाना के लिए। और तीसरा मोड हमारा हो जाता है सेप्रोट्रॉफ। सेप्रोट्रॉफ कहने का मतलब क्या होता है कि यह वह ऑर्गेनिज्म होता है जो खाना के लिए इसको क्या चाहिए, डेड एंड डिकेइंग मैटर, इसके द्वारा कुछ चीज़ें मिला, इसके द्वारा कुछ चीज़ें मिला, वो सरगल गया तो इस पे ये क्या करेंगे जी, खाना पीना अपना लेंगे, तो उसको क्या कहेंगे, saprotroph. You must have a seen packet of the mushroom sold in the vegetable. As a vegetable के फॉर्म में हमने बात किया था कि यहाँ पे अपन बात करें तो बात करेंगे किसका, आप समझ रहे हो इसको थोड़ा सा मैं बड़ा कर देता हूँ ताकि अच्छे से दिखे। इसको देखो कि हमने कहा कि मार्केट में जो आप कोई चीज़ लेते हो उसकी कंडीशन में हम बात करेंगे कि यहाँ पे बात करेंगे कि ये कैसा किस टाइप का होगा, ये समझते हैं ना, फ्लिपी टाइप का थोड़ा सा आप आपको दिख रहा होगा यहाँ पे, यहाँ पे दिखता है कि ये देख लो ना मशरूम है, ये भी क्या है जी मशरूम है। आप देखते हो फ्लफी फूला हुआ टाइप का अम्ब्रेला शेप, देखो ना जी बिल्कुल अम्ब्रेला शेप दिखता है छाते की तरह। Looks like a patches grow in the moist soil. और कहाँ पे जी rotten wood during the rainy season, मतलब कि जब कभी मशरूम ग्रो करता है ना, जब कभी भी फंजाई ग्रो करती है तो कहाँ पे rotten places, dead and decaying matter पे, सड़े गले चीज़ों पे ग्रो करता है, वहीं से वो खाना क्या करता है, ऑब्टेन करता है, सेप्रोट्रॉफ। तो कहने का मतलब let us find what type of nutrients they need to survive from where they get, कहाँ से इसको मिलता है। तो हमने कहा दिया कि बेटा ये डेड एंड डिकेइंग मैटर पे क्या करता है, सर्वाइव करता है। ये देखो ना छत्ते की तरह दिख रहा है ना, पॉकेट ऑफ मशरूम, ठीक है ना। A mushroom growing in a decaying matter, आपको मैंने बता दिया था कि सड़े गले चीज़ों पे ये क्या करता है जी, ग्रो करता है। यहाँ पे एक क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है, बुझो का कर रहा है कि हम बात करेंगे यहाँ पे wants to know, बुझो कह रहा है कि भैया wants to know how these organism acquire nutrients, they do not have a mouth like animals, animal की तरह मुंह नहीं है फिर भी खाना कैसे लेता है। They are not like a green plant, lack a chloro, lack chlorophyll, can't make food that photosynthesis. बिल्कुल यहाँ पे मैं थोड़ा सा हिंट्स लेकर के बताता हूँ आपको, एक एक कंडीशन है कि जैसे देखो इसका जो है थोड़ा सा बेसिक लेवल पे हमको जाना पड़ेगा। हमने कहा कि ऑटोट्रॉफ में क्या होता है, खाना खुद बनाता है एक प्रोसेस के जरिए, जिसको फोटोसिंथेसिस आपने कहा। और दूसरी कंडीशन है क्या है कि हम इसके, इसके प्रोडक्ट पे जो फोटोसिंथेसिस द्वारा खाना बनता है तो ग्रेन बनेगा, फ्रूट बनेगा और हमारे पास अनाज उनाज बनता है, तो उस पर हम कहीं ना कहीं डायरेक्टली और इनडायरेक्टली हम प्लांट के प्रोडक्ट पे डिपेंडेंट है। ये बात तो समझ में आती है ना। तो अनाज उनाज पे डिपेंडेंट है, तो हम उस पे, हम हेट्रोट्रॉफ हैं। सेप्रोट्रॉफ का कहना मतलब डेड एंड डिकेइंग मैटर पे ग्रो करता है। तो अब क्या कंडीशन है भैया कि ये खाना कैसे लेगा? तो हमने कहा कि एक चॉकलेट हम आपको दिए और एक चॉकलेट हम फंजाई को दिए, ठीक है ना, फंजाई को दिए। तो एक चॉकलेट जो हम आपको देंगे तो आप कंप्लीटली उसको क्या करोगे, अपने ऑरल कैविटी माउथ में डालोगे, चिबा के निगल के खा जाओगे। लेकिन इसको हम फंजाई भाई साहब को जो चॉकलेट दिए, इस पे फंजाई आकर के क्या करेंगे, बैठ जाएंगे। कलर चेंज करूँ क्या, कलर चेंज करूँ, ये फंजाई क्या करेंगे कि इस पे आके बैठ जाएंगे। फंजाई भाई साहब क्या कि इस पे आके बैठ गए, तो ये क्या करेंगे, पहले केमिकल रिलीज करना, एंजाइम रिलीज करेंगे बहुत सारा। क्या करेंगे, एंजाइम को रिलीज करेगा और एंजाइम इसको क्या करेगा बेटा, तोड़ना, तोड़ देंगे, इसको गला देंगे और गलाने के बाद ये क्या करेंगे जी, एब्जॉर्ब कर लेंगे। एब्जॉर्प्टिव मोड ऑफ NUTRITION होता है फंजाई में, आ जाएगा ना। थोड़ा सा अपर लेवल है लेकिन लेना पड़ेगा इसको समझ में। एक्टिविटी में आप देख लो कि यहाँ पे कह रहा है कि जहाँ पे मॉइस्ट ब्रेड एंड कुछ भी चीज़ें हैं, जहाँ पे वाटर कंटेंट्स है, मॉइस्चर है, वार्म प्लेसेस है, वहीं पे क्या होता है कि ये ग्रो करते हैं। मतलब कि जब भी हम फंजाई को ग्रो करने की कंडीशन क्या करते हैं कि हम उसके, उसके, उसके फैक्टर की यदि बात करें बेटा, तो हमको दो चीज़ें मिलेगा। एक तो हमको चाहिए कि वहाँ पे मॉइस्चर चाहिए, वहाँ क्या चाहिए, मॉइस्चर चाहिए, और दूसरा कंडीशन क्या चाहिए कि वहाँ पे टेम्परेचर चाहिए। तो रेनी सीजन में क्या होता है, दोनों चीज़ें मिलता है उनको फेवरेबल, इसलिए आप देखते हो कि कभी-कभी दांत खाज खुजली ये सब हो जाए, ठीक है ना। तो वो क्या कंडीशन है कि आपके कपड़े में जो है कोई कपड़े भींगे कपड़े कहीं पे रख दिए, उसमें फंजाई ग्रो करने लगता है। लेकिन कब, रेनी सीजन। रेनी सीजन में क्या होता है, मॉइस्चर तो कंटेंट मिलता ही है, दूसरा कि उस समय में वार्म कंडीशन भी होता है, गर्म कंडीशन होता है, गर्मी होता है। दो से तीन दिन में ये फ्लफी मतलब फूला हुआ पैचेज अपियर हो जाता है इसमें। तो what is the colour of this patches, तो आपको दिखाया गया है कि ब्राउन टाइप का कलर होता है। Observe in the patches under the microscope in the fluffy glasses, मतलब माइक्रोस्कोपिक ग्लासेस पे हमने इसको ऑब्जर्व करना स्टार्ट करेंगे। राइट तो your, your observation, आपका ऑब्जर्वेशन क्या है थोड़ा सा नोट में आपको लिख करके बताओ। तो आगे चल के आपको एक, एक स्ट्रक्चर दिखाया गया है जिसमें आप देख सकते हैं, यहाँ पे देखिए, ये देखो, ये एक, एक जो है मतलब कि क्या कंडीशन है कि यहाँ पे ये, ये ब्रेड है, ब्रेड पे क्या किया कि फंजाई ग्रो कर रहा है, ये ग्रो कर रहा है, तो आपको कैसा दिखता है, ये फ्लफी टाइप स्ट्रक्चर दिखेगा, फंजाई ग्रो कर गया। अब हमें कंडीशन क्या है कि यहाँ पे बात करना पड़ेगा कि आप यहाँ पे देखोगे कि ऑर्गेनिज्म जो कहलाता है, ये जो ग्रो कर रहा है that is a fungi.
ठीक है ना, कवक जिसको बोलते हैं, different mode of nutrition, absorptive type का mode of nutrition and nutrients from the breed, ये एब्जॉर्ब करते हैं। This mode of nutrition organism take nutrient from the dead and decaying matter. हमने कहा कि ये डेड एंड डिकेइंग मैटर पे सड़े गले चीज़ों पे रहता है, जिसको सेप्रोट्रॉपिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन कहते हैं। उसको क्या कहते हैं, जो न्यूट्रिशन अपना ऑब्टेन करता है डेड एंड डिकेइंग मैटर से, तो उस तरह के ऑर्गेनिज्म को सेप्रोट्रॉप बोलते हैं और उस तरह के न्यूट्रिशन के प्रोसेस को सेप्रोट्रॉपिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन बोलते हैं। इस तरह के ऑर्गेनिज्म के कंडीशन में बात करते हैं बेटा कि यहाँ पे हम बात करें सच ऑर्गेनिज्म, उसको क्या कहते हैं, with saprotrophic mode of nutrition is known as क्या, सेप्रोट्रॉफ। फंजाई ग्रो करता है कहाँ पे बेटा, पिकल्स, अचार में, लेदर पे, क्लॉथ पे, एंड कुछ आर्टिकल्स है जो in hot and humid climate. Hot and humid climate important है बेटा, हॉट गर्म और ह्यूमिड क्लाइमेट में, वेदर में होगा फॉर द लॉन्ग टाइम, ठीक है ना। अब हमें बात करना पड़ेगा कि ये कब होता है, तो हमने बार-बार आपसे बात किया ड्यूरिंग द रेनी सीजन, बरसात में भैया उसको मॉइस्चर मिल जाता है कपड़े को या कोई भी चीज़ों को, और दूसरी कंडीशन है क्या है, गर्मी भी मिलता है। ये क्या करता है, स्पॉइल कर देता है, बहुत सारी चीज़ों को ख़राब कर देता है। अब कह रहा है कि ask your parents about the, about the menace of fungi in your house, क्या क्या नुकसान कर सकता है, हानि कर सकता है आपके घर में फंजाई। तो हम बात करते हैं बेटा कि फंजाई जो होते हैं ना, दो है, मतलब कि हम बात करते हैं फंजाई और फंजाई एंड बैक्टीरिया की बात करते हैं। किसका, बैक्टीरिया की बात करते हैं, फंजाई और बैक्टीरिया, ये दोनों के दोनों बेटा क्या है जी, ये दोनों के दोनों डीकम्पोजर्स है। क्या है, डीकम्पोजर्स है। तो किसके बेस पे हम बात करते हैं, रिसोर्सेज के बेसिस पे आपको बात करें तो तीन तरह का ऑर्गेनिज्म हमको मिलता है दुनिया में। एक को बोलते हैं बेटा प्रोड्यूसर, एक को क्या बोलते हैं, प्रोड्यूसर, एक को बोलते हैं प्रोड्यूसर, एक को बोलते हैं प्रोड्यूसर जो प्रोड्यूस करता है, जो क्या है बेटा, प्लांट है, जो क्या है, प्लांट है। दूसरे को बोलते हैं क्या भाई, कंज्यूमर। दूसरे को क्या बोलते हैं, कंज्यूमर बोलते हैं, जो कंज्यूम करता है। तो भैया किसको बात करेंगे, एनिमल को। किसको, एनिमल को। और तीसरे हमने अभी अभी बात किया है जिसका नाम है डीकम्पोजर। क्या नाम है, डीकम्पोजर। उसको क्या कहते हैं जी, बैक्टीरिया एंड फंजाई आ जाएगा, बैक्टीरिया एंड फंजाई आ जाएगा। क्या नाम है, बैक्टीरिया एंड फंजाई। चलो कोई बात नहीं है, चलो आप वापस आते हैं बैक्टीरिया एंड फंजाई के कंडीशन में बात कर लिए। तो जनरली हम बात करेंगे कि यहाँ पे आपको पूछा जाता है कि भैया फंजाई जो है स्पोर जनरली क्या होता है, एयर में प्रेजेंट होता है, they want to land on the anything, किसी भी चीज़ों पे आ सकता है। लेकिन उससे पहले हमारे पास एक क्या है, पहेली है। इसमें कहा रहा है कि keen to know whether the beautiful shoes Which she wore on the special occasions spoiled by the fungi during the rainy season. She wants to know how fungi appear suddenly during the rainy season. किस रेनी सीजन में किस तरीके से होता है, कैसे ये बात, ये टर्म समझ में आ रहा है, नुकसान पहुंचाना। तो देखो इस, इसमें क्या कंडीशन है कि रेनी सीजन में ही ग्रो करते हैं क्योंकि वार्म ह्यूमिड क्लाइमेट उसको मिलता है, ठीक है। यहाँ पे आइए, यहाँ पे बात करेंगे थोड़ा सा, हम बात करें इसकी तो बुझो के कंडीशन में बात करते हैं। Says that the grandfather told him that his his wheat field, मतलब कि किस तरह से स्पॉइल होता है, कैसे वो काम करते हैं। You want to know if fungi causes disease. बहुत सारा फंगल डिजीज है जो क्या करता है, व्हीट रस्ट के कंडीशन में बन जाता है। पहली told that the many fungi like yeast mushroom are the useful. Yeast तो क्या करते हैं भैया, इससे हम दारू बनाते हैं, ब्रेड बनाते हैं, ठीक है ना। मशरूम से हम वेजिटेबल्स लेते हैं, समझ में आ रहा है ना। इससे बहुत सारा बेवरेज तैयार करते हैं, ब्रेड तैयार करते हैं, ठीक है ना। हम इडली डोसा सांभर ये सब भी बनाते हैं ईस्ट के थ्रू। ईस्ट क्या है, यूनिसेलुलर फंजाई है। मशरूम क्या है, मल्टीसेलुलर फंजाई है। कॉजेस अब क्या कर रहा है कि बट सम फंजाई क्या करता है, डिजीज कॉज करता है प्लांट में, एनिमल में, including the human being. Some fungi also use in medicine. अरे भैया हम पेनिसिलिन की बात करें तो पेनिसिलिन से क्या बनता है, पेनिसिलियम। ये क्या है जी, एंटीबायोटिक, दुनिया का सबसे पहला एंटीबायोटिक। समझ में आ रहा है ना। ढेर सारी बातें करेंगे हम लोग। तो अब हमारे पास यहाँ पे बात हो रहा है बेटा कि इसमें हम बात करें कि भैया आपको क्या-क्या कंडीशन मिलेगा। वेट एंड वार्म थिंग्स क्या कर रहा है कि जर्मिनेट एंड ग्रो उस समय पे you can figure out how we can protect our things from the getting spoil. कैसे खराब हो जाता है भैया, वो क्या करते हैं कि चीज़ों को तोड़ने फोड़ना स्टार्ट कर देता है, जिसकी वजह से वो क्या होता है, डिकम्पोज हो जाता है, ख़राब होने लगता है। Some organism live together and I share both the shelter and nutrient. कुछ ऑर्गेनिज्म क्या करते हैं, शेयर करते हैं, क्या दोनों चीज़ें, शेल्टर मतलब रहने का जगह, न्यूट्रिएंट मतलब पोषण। This relationship is called as क्या भैया, सिम्बायोसिस। जो दोनों को फायदा हो, क्या हो जी, दोनों को फायदा हो, उसको सिम्बायोसिस बोलते हैं। इस तरह के सिम्बायोटिक रिलेशनशिप बोलते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे बेटा हम बात करते हैं, एक लाइकेन है, दूसरा माइकोराइजा है। आप उतने नहीं समझ पाओगे, लेकिन मैं यहाँ पे एग्जाम्पल के थ्रू आपको समझाता हूँ सिम्बायोसिस क्या होता है। सर्टेन फंजाई रहता है रूट ऑफ द प्लांट में, तो उसको बोलते हैं माइकोराइजा, ठीक है ना। प्लांट प्रोवाइड करता है nutrient to the fungus, fungus को क्या करता है, खाना देता है। इसके एवज में fungi returns to the provide करता है भैया water and certain nutrients. Water और न्यूट्रिएंट्स क्या करता है जी, प्लांट को देता है। उसी तरह से लाइकेन के बारे में बात करते हैं। लाइकेन एक एसोसिएशन है एल्गी और फंजाई का, ठीक है ना। तो क्या कंडीशन है कि लाइकेन क्या करता है, लाइकेन में क्या होता है कि जो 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 फंगल पार्टनर है, फंगल पार्टनर क्या करते हैं, उसको वाटर और मिनरल्स देते हैं, वाटर और मिनरल्स देते हैं। कंडीशन क्या है कि वाटर मिनरल्स प्लस जो है हम बात करते हैं कि बेटा शेल्टर भी देता है, शेल्टर भी देता है, आश्रय भी देता है। और इसके एवज में क्या करता है, एल्गी वाला पार्टनर क्या करता है बेटा, ये फोटोसिंथेसिस करेगा, खाना देगा इसको, देख लो ना। लेकिन एक सिम्बायोटिक एसोसिएशन जिसमें क्या करते हैं, क्लोरोफिल कंटेनिंग पार्टनर जो होता है वो एल्गी है और फंजाई लिव टुगेदर, दोनों दोनों फंजाई और एल्गी दोनों साथ साथ रहते हैं, तो उसको क्या बोलते हैं, लाइकेन। द फंगस प्रोवाइड करता है भैया shelter and water and minerals to the algae, ये देता है वाटर मिनरल्स एंड शेल्टर देता है किसको, एल्गी को। इसके रिटर्न में क्या करता है, एल्गी प्रिपेयर करता है खाना को, किसके लिए भैया, फंगस के लिए, अपने लिए भी। तो इतने बात तो समझ में आ रहा है ना, ये बातें समझ में आ रही है। अब हमारे पास होगा क्या, जल्दी जल्दी मैं करता हूँ इस चैप्टर को ओवर। यहाँ पे आ जाइए, यहाँ पे बात करते हैं कि how nutrients are replenished in the soil, किस तरह से भरपाई करते हैं इसका। हम बात करते हैं फार्मर जो है स्प्रेड करते हैं मैन्योर, समझते हैं ना, गोबर या फर्टिलाइजर्स, केमिकल्स फील्ड में, गार्डन में, लॉन में, यहाँ पे बात करते हैं किस तरह से प्लॉट में। What do you, do you know why this is done, मतलब कि सॉइल की फर्टिलिटी को इंक्रीज करने के लिए ऐसा किया जाता है। Learn that the absorb minerals and nutrients from the soil and so the amount of soil to keep on the declining. ठीक है, यहाँ पे fertilization manure certain nutrients such as nitrogen, potassium, phosphorus, ठीक है ना, these nutrients need to be added time to time. ये सारी चीज़ें ज़मीन में हम क्या करते हैं, ऐड करते हैं तो इनरिच द सॉइल, सॉइल की न्यूट्रिएंट फर्टिलिटी, उर्वरा शक्ति बढ़ाने के लिए we can grow plant and keep them the healthy if we can fulfil the nutrient and requirement of the plant. समझ में आ रहा है, हम क्या करते हैं कि इस सारी चीज़ को ऐड करते हैं सॉइल में ताकि प्लांट की, प्लांट की क्या, प्लांट को क्या हेल्दी रखे और उसको जितने भी न्यूट्रिएंट है उसको फुलफिल करे। बिल्कुल बेटा उसको दिमाग में रखना पड़ेगा। तो हम कहते हैं कि यूजुअली प्लांट एब्जॉर्ब करता है lot of nitrogen and soil becomes the deficient of the nitrogen. तब हम क्या करते हैं भैया, हमारे पास सिम्बायोटिक एसोसिएशन कंडीशन में हम राजो, राइजोबियम की बात करते हैं, ठीक है ना, आ जाएगा यहाँ पे देखिए नाइट्रोजन गैस जो अवेलेबल होता है in plenty in the air, बहुत ज़्यादा है जी, 78%, आपको याद होना चाहिए। प्लांट कांट यूजेस, इसको डायरेक्टली नहीं यूज कर सकता है, they can use carbon dioxide, they need nitrogen to level form, ठीक है ना। द बैक्टीरिया जो राइजोबियम की बात करते हैं, ये क्या करता है बेटा, root of the leguminous plant में रहते हैं, जो, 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 जो क्या कंडीशन है कि किसमें, अपन बात करें तो हमारे जो पल्सेस है उसमें रहता है, उसके रूट में, और एटमॉस्फेयर में नाइट्रोजन है इसको कन्वर्ट कर देता है nitrate, nitrite, then ammonia, then समझ में आ रहा है ना, ये सारे के सारे एकदम तब सोलेबल फॉर्म में आता है सॉइल में, उससे क्या करता है रूट एब्जॉर्ब कर लेता है। तो यहाँ पे but rhizobium can not make on food, अपनी फूड नहीं बना पाता है, उसके रूट में रहेगा तो उसको खाना मिलेगा। सो it rhizobium क्या करता है, नाइट्रोजन को फिक्स करता है, उसके एवज में प्लांट क्या करता है, खाना देता है उसको। Lives in the root of gram, pea, moong, bean and other legumes. Legumes बोले तो पल्सेस, क्या भैया पल्सेस मतलब कि दलहनी फसलें में nitrogen. In turns the plant provide the food and shelter to the bacteria. आ जाएगा ना, राइजोबियम क्या है जी, बैक्टीरिया है। ये बातें तो समझ में आ रहा है। आप करेंगे thus have a symbiotic association, भैया राइजोबियम और बैक्टीरिया के और लेग्यूमिनस प्लांट के रूट के बीच में क्या है, सिम्बायोटिक एसोसिएशन है। आप करेंगे this symbiosis is a great significance to the farmer, farmer को इससे ज़्यादा बेनिफिट होता है, सॉइल की फर्टिलिटी भी बढ़ती है। They reduces the use of the nitrogen fertilizers in leguminous plant. ये बातें समझ में आ रहा है। थोड़ा सा बचा हुआ है, इसको आप समझ लीजिए, ठीक है ना। यहाँ पे हम दोनों को एक साथ लेके चलते हैं तो आप देखते हो कि यहाँ पे बात करते हैं कि मोस्ट ऑफ द पल्सेस के कंडीशन में दाल के obtain the leguminous plant and chapter में आपने देखा है कि प्लांट जो है ऑटोट्रॉप हो बेटा, ओनली प्लांट और पैरासाइटिक, कुछ ही प्लांट सेप्रोफाइट होते हैं। They derive nutrients from the other organism. All animal category heterotroph होते हैं, they depend on the plants and animals for the food. And we can insectivorous plant के बारे में बात करते हैं जो क्या है जी, हेटेरोट्रॉप है। तो इतना बात समझ में आता है। ये थोड़ा सा कीवर्ड्स है। ऑटोट्रॉप कहने का मतलब क्या है, ऑटोट्रॉप जो है मतलब जो खाना खुद से बनाता है। इंसेक्टिवोरस मतलब कि जो इंसेक्ट को खाता है। क्लोरोफिल जानते हो कलर पिगमेंट है। हेटेरोट्रॉप कहने का मतलब खाना जो दूसरे पे डिपेंडेंट है, होस्ट जिसके ऊपर आए। न्यूट्रिएंट मतलब पोषण, पोषण जो दे रहा है। पैरासाइट जो क्या कर रहा है दूसरे पे डिपेंडेंट है। फोटोसिंथेसिस आप समझते, सेप्रोफाइट आप समझते। फोटोसिंथेसिस करने का मतलब खाना बनाने का प्रोसेस। सेप्रोट्रॉपिक आप समझते, स्टोमाटा समझते, जो लीफ के सरफेस पे एक छोटे सा छेद लाइक स्ट्रक्चर होता है जो गैसेस एक्सचेंज एंड वाटर के ट्रांसपोर्ट के लिए। अब थोड़ा सा बेटा यहाँ पे समरी है, आप पढ़ के खुद से समझ सकते। चलो अब आगे की तरफ देखते हैं हम लोग, ठीक है।